इंदौर की विधानसभा क्षेत्र क्रमांक 4 को जीतने के लिए कांग्रेस ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। इसी को लेकर आज दिग्विजय सिंह की अध्यक्षता में विधानसभा क्षेत्र क्रमांक 4 की बूथ मंडलम एवं सेक्टर की संयुक्त बैठक का आयोजन किया गया। इसमें कांग्रेस के सभी कार्यकर्ता दिग्विजय सिंह से मिले और जीत के लिए पूरी ताकत झोंकने की बात कही। भाजपा की अयोध्या कही जाने वाली इंदौर की विधानसभा क्षेत्र क्रमांक 4 में जीत का परचम फहराने के उद्देश्य से आज दिग्विजय सिंह की अध्यक्षता में बैठक का आयोजन किया गया। बैठक शुरू होते ही अक्षय बम के नाम से पूरा हॉल गूंज उठा। पहली बार ऐसा हुआ कि अयोध्या में कांग्रेसी कार्यकर्ताओं का बड़ा हुजूम नजर आया और यह पूरा हुजूम अक्षय बम के समर्थन में था। इस बैठक में कांग्रेस के तमाम सक्रिय जनप्रतिनिधि और कार्यकर्ता मौजूद रहे। बूथ मंडलम एवं सेक्टर की हुई इस संयुक्त बैठक में दिग्विजय सिंह ने कार्यकर्ताओं से चर्चा कर विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को मजबूत करने की रणनीति तैयार की। बैठक के दौरान अक्षय बम के नाम से कार्यकर्ताओं में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह नजर आया। बैठक में आए अधिकतम लोगों ने अक्षय बम के नाम पर अपनी सहमति जताई है। सभी ने युवा शिक्षा के क्षेत्र में मजबूत नाम तथा विधानसभा में सक्रियता के कारण अक्षय बम के नाम पर सहमति जताई है। अक्षय बम के पक्ष में मुखर हुए कार्यकर्ताओं को देखकर दिग्विजय सिंह ने भी इशारों इशारों में अक्षय बम के नाम पर अपनी सहमति दे दी। बैठक को देखकर लगा कि इस बार कांग्रेसी विधानसभा 4 में आर पार की लड़ाई के मूड में है। बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने दिग्विजय सिंह को 66 सीटों की मजबूत करने की जिम्मेदारी दी है। मीडिया से चर्चा में कांग्रेस नेता अक्षय बम ने कहा कि दिग्विजय सिंह में संगठन को मजबूत करने की क्वालिटी है, वो एक कुशल संगठक है। उनके आने भर से कार्यकर्ताओं में जोश भर जाता है। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने दिग्विजय सिंह से खुलकर बात की। अक्षय बम ने कहा कि पार्टी किसी को भी कैंडिडेट बनाए, इस पर कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन हमारा लक्ष्य ज्यादा से ज्यादा बूथों पर जीत हासिल करना है और इसके लिए कार्यकर्ता दिन रात प्रयास कर रहे हैं।
दिग्विजय सिंह जी के लिए, हमारे राजा साहब के लिए हमेशा कहा गया है कि संगठनात्मक क्वालिटी जो उनमें है वो बहुत बेहतरीन है। और आप देखें कि जो 66 विधानसभाएं हैं वो देख रहे हैं, जो कांग्रेस पिछले 20 साल से लगातार हार रही है, किस तरह से वो मजबूती प्रदान कर रहे हैं। मात्र एक उनके नाम से कि वो आज आने वाले हैं और सेक्टर और बूथ वालों से मिलने वाले हैं, मंडलम वालों से। आज यहाँ का हॉल पूरा भर गया है और एक एक कांग्रेसी जो हर बूथ देखता है वो निकल कर बाहर आया है और अपनी बात राजा साहब से आज करने वाला है। अपने दिल की बात, अपने बूथ की बात, अपने लोगों की बात आज वो राजा साहब तक और कांग्रेस पार्टी तक पहुँचाने वाला है।
टिकटों का ऐलान जल्दी होना चाहिए क्या आपको लगता है कि यदि कैंडिडेट पार्टी आपको बनाती है और पहले अगर डिक्लेरेशन हो जाता है तो थोड़ी आसानी होगी।
कैंडिडेट पार्टी किसी को भी बनाए ये उनका निर्णय होगा, इस निर्णय में मैं कुछ नहीं बोल सकता हूं, लेकिन ये बात जरूर करेंगे कि इस बार विधानसभा 4 में किसी को भी टिकट दिया जाए, संगठनात्मक लोग से हम लोग इतने मजबूत हो चुके हैं कि हर बूथ को जीतना हमने हमारा प्रण किया है और हम उसी के लिए काम कर रहे हैं।